Hello everyone, welcome to AkhilPriya classes. This is Priyanka Akhilesh Dixit और आज हम करने जा रहे हैं class 8 के chapter number 7 cubes and cube roots की एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन है हमारे पास, you are told that 1331 is a perfect cube. Can you guess without factorization what is its cube root? Similarly guess the cube roots of 4913, 12167, 32768। तो इसका मतलब हमें ये समझ आता है कि 1331 जो है एक परफेक्ट क्यूब है, वो जो हमें गिवन है। तो हमें विदाउट फैक्टराइजेशन मेथड जो है हमें इसका क्यूब रूट निकालना है। सो, इसी तरह इसका क्यूब रूट निकालने के बाद हम ये जो ये तीनों नंबर गिवन है इसका भी क्यूब क्यूब रूट जो है हम लोगों को विदाउट फैक्टराइजेशन निकालना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका मतलब हमें क्या करना है, ये क्वेश्चन सॉल्व करना है estimation method से। estimation method को मैंने एक अपनी वीडियो में ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी है, सो आप वहाँ से भी उसको देख सकते हैं और वैसे हम इस क्वेश्चन में करेंगे ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास जो नंबर है वो है 1331। तो सबसे पहला स्टेप होता है हमारा पेयर बनाने का, तीन तीन के पेयर्स हमें बनाने हैं from the right most number. Okay, तो हमने बना लिया। तो हमारे पास जो है दो ग्रुप्स आ गए, इसको हम फर्स्ट ग्रुप नाम दे देते हैं, इसको हम देते हैं सेकंड ग्रुप। ग्रुपिंग करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होता था कि जो हमारा फर्स्ट ग्रुप है उसकी यूनिट डिजिट जो है उसको हमें देखना है। उसकी यूनिट डिजिट है हमारे पास 1। सो, अब हमारे पास यूनिट डिजिट जो 1 है, हमें चेक करना है कि जो हमारे पास cubes हैं उनमें से किस यूनिट प्लेस का जो है डिजिट 1 है। सो, यहाँ से आप देख सकते हैं कि ओनली 1 का क्यूब जो है उसके लास्ट में यानी कि यूनिट प्लेस में क्या आता है 1। सो, हम यहाँ पर लिख देंगे एज इट इज 1। अब हम देखेंगे हमारा जो सेकंड ग्रुप है, सेकंड ग्रुप में हमारे पास क्या है 1। तो यहाँ आप लोगों को देखना है कि 1 का क्यूब और 2 के क्यूब, यानी कि हम ये कहेंगे कि 1 के क्यूब से 1 इक्वल और लेस देन है और 2 के क्यूब से ये स्मॉलर है। सो, हमें हमने देखा था कि जो स्मॉलर होता है उसको हम फॉलो करते हैं, तो यहाँ सेकंड ग्रुप से हम लेंगे 1। अब इन दोनों को कंबाइन कर देंगे क्योंकि हमारी टेंस प्लेस की डिजिट बन जाएगी और ये वंस प्लेस की, तो यहाँ से हम दोनों को कंबाइन कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 1331 का जो क्यूब रूट है वो निकल के आया ये। सो देयरफॉर 1331 का जो हमारे पास क्यूब रूट है वो क्या है 11।
इसी तरह हमें जो अब नेक्स्ट गिवन था क्वेश्चन में फोर नाइन वन थ्री तो उसका निकालते हैं। हमने क्या करना है, सबसे पहले ग्रुपिंग करनी है from the right most number. तो ग्रुपिंग करने में हम, हमें, हमारे पास क्या आ जाएगा, एक ग्रुप आ जाएगा नाइन वन थ्री, जिसे हम फर्स्ट ग्रुप का नेम दे देते हैं, एक नंबर आ जाएगा फोर, इसे हम सेकंड ग्रुप दे देते हैं। तो हमारा सबसे पहला काम है कि यूनिट प्लेस डिजिट जो है हमें उसे देखना है from the first first group. तो हमारा जो फर्स्ट ग्रुप है उसमें क्या है, थ्री। तो यहाँ से आपको देखना है कि हमारे cubes जो गिवन है उसमें किसके यूनिट प्लेस में थ्री आता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ओनली सेवन का जो क्यूब होता है हमारे पास, वहाँ पर हमारे यूनिट प्लेस में थ्री आता है। इस वजह से यहाँ क्या हो जाएगा, यूनिट प्लेस तो थ्री है, लेकिन हमें क्या देखना होता है, उसका क्यूब। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा सेवन। ओके, अब यहाँ जो है आप देखोगे कि जो सेकंड ग्रुप था हमारा, वहाँ पर क्या है, टेंस प्लेस की डिजिट आएगी हमारे पास cube root की। तो यहाँ पर हमारे पास सिर्फ फोर है। तो फोर क्या है बेसिकली, वन के क्यूब और टू के क्यूब के बीच का। तो हम लिख सकते हैं कि ये वन के क्यूब से ग्रेटर है और टू के क्यूब से स्मॉलर है। तो हमने देखा था कि हमें स्मॉलर वन लेना है, तो यहाँ से हम लेंगे वन। तो ये हो जाएगी हमारी टेंस प्लेस की डिजिट और ये हो जाएगी वंस प्लेस की। यहाँ से दोनों को जब हम कंबाइन करेंगे तो हमारे पास फोर नाइन वन थ्री का जो cube root है वो निकल कर आ जाएगा seventeen. Okay, so I think ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब करते हैं हमारा नेक्स्ट। अब हमारे पास नेक्स्ट नंबर जो गिवन था क्वेश्चन में वो है one two one six seven. तो आपको क्या करना है, ट्रिपलेट्स बनाने हैं फ्रॉम राइट साइड से। तो यहाँ हमारे पास क्या है, दो ग्रुप्स निकल आए, इसको हम नाम देंगे फर्स्ट ग्रुप, ये हो गया हमारे पास सेकंड ग्रुप। तो फर्स्ट ग्रुप की यूनिट प्लेस जो है उसको हम चेक करते हैं, हमारे पास यूनिट प्लेस क्या है, सेवन। तो यहाँ से हमारे को जो cube roots गिवन है उसके किस ऐसे क्यूब्स जो गिवन है उसके यूनिट प्लेस पे सेवन आता है। तो आप देख रहे हैं कि सिर्फ थ्री के क्यूब में ही लास्ट में यानी कि यूनिट प्लेस में सेवन आता है। इस वजह से यहाँ पर हम क्या लेंगे, जो यूनिट प्लेस होगी हमारे cube root की वो होगी थ्री। ओके, अब हम देखेंगे सेकंड ग्रुप। तो सेकंड ग्रुप हमारा क्या है, ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या है, लाई करता है टू क्यूब के और थ्री क्यूब के बीच में। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जो हमारा ट्वेल्व है वो क्या है, टू के क्यूब से ग्रेटर है और थ्री के क्यूब से स्मॉलर है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, स्मॉलर वन को लेते हैं तो हम कहेंगे टू। तो यहाँ हम दोनों को ज्वाइन कर देते हैं, ये हो जाएगी टेंस प्लेस डिजिट, ये हो जाएगी यूनिट प्लेस। तो हम ये कह सकते हैं one two one six seven का जो cube root है वो निकल के आ जाएगा हमारे पास twenty three. So I think ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा।
तो ये हमारे पास था थर्ड पार्ट जो हमें क्वेश्चन में गिवन था। अब अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट। अब जो हमारा लास्ट पार्ट हमें क्वेश्चन में गिवन है वो है three two seven six eight. तो हमें क्या करना है, ग्रुपिंग करनी है। हमने जैसे ही ग्रुपिंग की from the right most number हमारे पास क्या है, दो ग्रुप्स आ जाएँगे। एक ग्रुप आ जाएगा सेवन सिक्स एट जिसे हम फर्स्ट ग्रुप कह देंगे, एक ग्रुप आ जाएगा थर्टी टू। तो सबसे पहले हमें पता है कि यूनिट प्लेस जो होगी हमारे फर्स्ट ग्रुप की, उसे हमें कंसीडर करना है। अब हमें देखना है कि ऐसा कौन सा नंबर है जहाँ पर यूनिट प्लेस में लास्ट में क्या है, एट आता है। तो यहाँ आप देखोगे कि टू के क्यूब में हमारे पास जो है वो एट आता है यूनिट प्लेस में। तो यहाँ से हम क्या हो जाएगा कि हमारा cube root का जो यूनिट प्लेस है वो क्या होगा, टू। अब हम देखेंगे कि जो हमारा सेकंड ग्रुप है यानी कि थर्टी टू, यहाँ थर्टी टू को आपने देखना है कि वो किसके बीच में आता है, यानी कि थ्री क्यूब और फोर क्यूब के बीच में हमारा थर्टी टू जो है लाई करेगा। यहाँ से हम लिख सकते हैं कि थ्री क्यूब से बड़ा होगा हमारा थर्टी टू और फोर क्यूब से स्मॉलर होगा। तो यहाँ हम, हमें पता है कि हमें लेना है स्मॉलर वन, तो यहाँ हम लेंगे थ्री। तो ये हो जाएगी हमारी टेंस प्लेस की डिजिट और ये हो जाएगी यूनिट प्लेस की। तो हमारा जो नंबर है three two seven six eight, उसका जो cube root हमारे पास निकल कर आएगा वो हो जाएगा thirty two. So I think ये आपको क्लियर हो गया कि हमने कैसे किया। अगर video आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ video को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching this video.